शेनास गिल, रुबीना दिल्लाइक, रश्मी तेसाई, इन तीनों में से कौन है शोशल मीडिया क्वीन आपके एकॉर्टिंग ले, ये है सवाल आपके लिए जो मैं लेकर आई हूँ, चलिए जानते हैं क्या है पूरी खबर और क्या है पूरी सवाल, नमस्कार मैं स्टेक्द आप सभी का अमारे चानल पर, आपको बता दू अगर बात कर रहे हैं हम सबसे पहले शेहनास गिल की, तो शेहनास गिल ने गजब का जादू च्हा दिया है, उनके वज़ा से शोशल मीडिया पर गजब के बस चल रहे है, हर वक्त शेहनास के फैन्स, सिर्णास के फैन्स हमे लगातार शेहनास गिल इंडिया से लेकर फॉरिन कंट्री तक है पॉपिलर, आप सभी को पता ही है, वर रिसेंटली आपको पता है, शेहनास गिल कैनडा से लौटी है, अपने वेल्फ फिल्म की शूटिंग करके, और लगातार शेहनास गिल को लेकर जो एक्साइटमेंट लेवल होता है फैंस का, वो हमें देखने को मिलता है, 3.2 मिलियन से भी ज्यादा पोस्ट किये गए है शेहनास गिल के फेवर में, शेहनास गिल के लिए, हैश्टाग शेहनास कर रही है, लगातार शोशल मीडिया पर हो रही है वाइरल, आए दिन ट्विटर पर होती रहती ह है ट्रेंड, शेहनास गिल one of the most popular celebrity में से और शोशल बटरफ्लाई में से एक है, वहीं दूसरे नाम है रुबीना दिललाइक का, जी हाँ, रुबीना दिललाइक बिग बॉस सीजन 14 की विनर बनने के बाद आपको बता दू कि वेल हमने उनकी फैंडम, उनके फैन बेस तो बि भी नहीं था शामिल, बिग बॉस सीजन 14 की बात करे तो, वहीं बाक टू बाक रुबीना दिललाइक की popularity तो हमने बिग बॉस के घर से ही देखी थी, और अब बिग बॉस के घर से निकलने के बाद भी हम लगातार रुबीना दिललाइक की popularity देख रहे हैं, क्योंकि बाक टू बाक हर एक गाना उनका सबसे जादा ट्रेंडिंग रहा है, सबसे जादा वल हाइस टॉप लिस्ट मे रहा है, और अब फिलहाल रुबीना दिललाइक सौम्या के किरदार में शक्ती अस्तितों के असास में भी कर चुकी है वापसी, जिसके बाद इस टीवी शो की टी आर पी भी लगातार बढ़ती ही जा रही है, और रुबीना दिललाइक भी आपको बता दू कि वल 1.3 मिलियन पोस्ट उनके लिए किये जा चुके हैं लगातार बैक तो बैक, तो रुबीना दिललाइक भी है एक शोशल कुईन, शोशल बटरफलाई, वही तीसरा नाम है रश्मी द देसाई ने भी एक गजब की पॉपिलारिटी गेम की है, आए दिन रश्मी देसाई के नए नए फोटो शूट्स होते रहते हैं शोशल मीडिया पर वाइरल, हर एक फोटो शूट्स का होता है फैंस को बेसबरी से इंतजार, क्योंकि रश्मी देसाई के हर एक लुक्स होते हैं यूनिक और स्टनिंग, गौचियस जिसे देखकर फैंस के उड़ जाते हैं होश, लगतार आपको बता दू कि जहां जिकर होता है रश्मी देसाई का, वहां फैंस हमेशा से सूपर एक्साइटर होते हैं उनके हर एक नए प्रोजेक्स को लेकर, रिसेंटली रश्मी दे देसाई भी एक शोशल कुईन है और शोशल बटरफ्लाई है, तो इन तीनो अक्ट्वस के अगर बात करें तो बाक टू बाक यह तीनो हसीनाए ही अपनी अपनी जगह पर शोशल कुईन है, लेकिन सवाल आपसे यह है कि आपके अकॉर्डिंगली शोशल कुईन कौन है आप कीजिये वोट और हमारे कॉमेंट सेक्शन में बताईए, तब हम बॉलिवोड और टीवी दुनिया से जुड़ी हरे खबरों के लिए देखते रहे हमारा चानल